नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost में। मैं हूं आपके साथ रोशनी सिंह। सोनी टीवी का dance reality show Jhalak Dikhhla Jaa ग्यारह इन दिनों खूब चर्चा बटोर रहा है। इस बार शो में एक से बढ़कर एक सेलेब्स ने हिस्सा लिया है। वहीं अब शो अपने grandfinale की ओर बढ़ रहा है। ऐसे में हर कोई जानने को बेताब है कि आखिर grandfinale में किस किस कंटेस्टेंट्स ने अपनी जगह बनाई है। jhalak dikhhla jaa ग्यारह की पहली फाइनलिस्ट manisharani बन चुकी है। भले ही वो बतौर wildcardentry show में आई, लेकिन उन्होंने अपने ज़बरदस्त डांस से जजेस को इम्प्रेस किया और साथ में ऑडियंस का भी दिल जीत लिया है और शो के फिनाले में पहुंच गई। वहीं अब दूसरे फाइनलिस्ट का भी नाम सामने आ गया है। खबरों के मुताबिक jhalak dikhhla jaa के दूसरे फाइनलिस्ट कोई और नहीं बल्कि shoaibibrahim बन गए हैं। जी हाँ, इस बात को खुद शोएब की फैमिली ने कंफर्म किया है। shoaibibrahim की बहन सबा इब्राहिम ने इस बात की जानकारी उनके फैंस को दी है। सबा एक ब्लॉगर हैं और वो सोशल मीडिया पर काफ़ी पॉपुलर हैं। सबा ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक वीडियो शेयर किया। इस वीडियो में सबा और शोएब की कज़न कहते सुनाई दे रहे हैं, तो हमारा भाई jhalak dikhhla jaa के ग्यारहवें सीजन grandfinale में पहुंच गया है। आप सबसे गुजारिश है कि उन्हें भर भर कर वोट करें। इसके बाद सबा आ जाती हैं और दोनों मिलकर कहते हैं कि हमारा विनर कैसा हो, shoaibibrahim जैसा हो। सबा की इस स्टोरी को शोएब ने अपने इंस्टाग्राम पर रीशेयर भी किया है और उनके लिए इतना प्यार दिखाने के लिए एक स्वीट रिप्लाई दिया है। हाँ हाँ हाँ, सो स्वीट। बता दें कि जहां manisharani और shoaibibrahim शो के दो फाइनलिस्ट बन गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कल रात शो का सेमीफिनाले हुआ और उसमें shivthakre एलिमिनेट हो चुके हैं। अब देखना होगा कि तीसरा फाइनलिस्ट कौन होता है और jhalak dikhhla jaa का grandfinale तीन मार्च को होने वाला है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें।